नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि facebook के माध्यम से लाइव प्रसारण कैसे किया जाता है। सबसे पहले हम facebook पर टैप प्रेस करते हैं, ये facebook खुल करके आता है। और इसके बाद जैसे कि हम किसी पोस्ट को करते हैं, पोस्ट पर जाते हैं और जाते ही यहाँ पर पोस्ट करने के लिए आप यहाँ लिख भी सकते हैं। नीचे फ़ोटो वीडियो का ऑप्शन आता है और उसके नीचे गो लाइव का ऑप्शन आता है। इसी प्रकार आप किसी भी ग्रुप में यदि लाइव प्रसारण कुछ करना चाहें तो यहाँ पर टैप प्रेस कीजिए सर्च पर और यहाँ पर आप ग्रुप का नाम लिख लें। जैसे कि मैं संस्कृत पद्य रचनम कवयो वयममी को सर्च कर रहा हूँ। ऐसे करके मैं हिंदी में उसका चूँकि नाम है इसीलिए मैं ये कर दिया। ये सामने आता है, टैप प्रेस करते हैं, वो ग्रुप खुल करके आ गया और ये ग्रुप पर हम प्रेस करते हैं, ग्रुप का नाम ये खुलता है और हम पोस्ट करने के लिए जाता है। राइट समथिंग में फिर यहाँ पर हम टैप प्रेस करते हैं। टैप प्रेस करते ही हमारे पास नीचे ऑप्शन कई आता है कि फ़ोटो या वीडियो करना है, गो लाइव होना है या क्या होना है। तो हमें चूँकि डायरेक्ट सीधा प्रसारण करना है तो गो लाइव पर हम प्रेस करते हैं। गो लाइव पर प्रेस करते ही दाहिनी तरफ नीचे में हरे कलर में आता है गो लाइव का एक ऑप्शन। आ, ये देखिए मैं फ्रंट कैमरा चालू रखा हूँ, फ्रंट कैमरा के सामने ही मेरा पूरा फिगर आ गया है और मैं गो लाइव का ऐसे टैप प्रेस करता हूँ, दो सेकेंड, एक सेकेंड, और इसके बाद मैं लाइव हो गया हूँ। अब मेरा पूरा आपको दिख रहा होगा, जो भी लोग जुड़े हैं वो सारे लोग यहाँ से देख सकते हैं। जब तक आप चाहें अपने विषयों को प्रतिपादित करें, अपनी कविता सुनाएं और जब पूरा हो जाए तो फिनिश का बटन जो दाहिनी ओर नीचे में है उस पर बटन दबा देते हैं। ऐसे एडिटिंग लाइव वीडियो का ऑप्शन आता है और ये कुछ ही क्षणों में आपसे पूछता है कि इसको पोस्ट करना है अथवा नहीं। अच्छा होगा आप इसको पोस्ट का बटन दबा दें। पोस्ट बटन दबाते ही ये आपका वीडियो अपने उस पेज पर पोस्ट हो जाता है। धन्यवाद।